तो यार welcome to 161 episode of nerdy news. और इस वीक तो भाई अमेजिंग न्यूज आए हैं, बाहर के सुपर हीरो से नहीं बल्कि इंडियन सुपर हीरो से भी, जैसे कि क्रिश, Doga, ये सब। और फिर ऊपर से फ्लैश के सेट से कई सारे फोटोज, इसलिए कुछ भी मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। तो ऑब्वियसली सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपने इंडियन सुपर हीरो से, जहां सबसे पहले ऋतिक रोशन ने ये वीडियो अपने इंस्टाग्राम पे शेयर किया क्रिश के फिफ्टींथ एनिवर्सरी पे, और इसी के साथ भी Krrish 4 को भी कंफर्म किया है। अब वैसे इस पोस्ट के थोड़ी देर बाद ये भी खबर आई कि Krrish 4 का जो स्क्रिप्ट है वो फाइनल हो चुका है और इस बार क्रिश की मूवी में टाइम ट्रेवल इन्वॉल्व होगी। तो हाँ, Krrish 4 को लेकर भी अब जल्द ही बहुत सारे खबर आने लगेंगे। Then next super hero पे बढ़े तो है Doga. तो Doga की एक शॉर्ट फिल्म आने वाली थी जिसका तीन साल पहले ही ट्रेलर रिलीज किया गया था, लेकिन फाइनली अब जाके इस शॉर्ट फिल्म को रिलीज किया गया है। किसी अननोन रीजन के चलते इसे रिलीज नहीं किया गया था, लेकिन फाइनली अब आप देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यार मैं तो सजेस्ट करूंगा कि जरूर देखना भाई, यही सही टाइम है इंडियन सुपर हीरोज को सपोर्ट दिखाने का, इसलिए अभी जाके वो शॉर्ट फिल्म देखना और उनके लिए एक पॉजिटिव कमेंट करना, जिससे वो ऐसी ही और कंटेंट बनाने के लिए मोटिवेट हो सकें। चलो आगे बढ़ते हैं अब कुछ विदेशी कंटेंट पे, जिसमें सबसे पहले ऑब्वियसली है लोकी। तो लोकी के डायरेक्टर ने रिवील किया कि मिस मिनट का एक डिलीटेड Intro सीन है जिसमें वो टीवीए के बारे में एक्सप्लेन करती है, और इस सीन में भी मिस मिनट स्क्रीन से बाहर आके ये सब एक्सप्लेन करती है, जैसा कि हमने एपिसोड टू में देखा था। फिर मिस मिनट की वॉइस आर्टिस्ट तारा स्ट्रॉन्ग ने यह भी कंफर्म किया है कि अभी भी इस कैरेक्टर को लेकर बहुत कुछ है जो कि आगे रिवील होगा। तो let's see कि इस मिस मिनट के साथ क्या क्या होता है। वैसे लोकी के सीरीज से सिल्वी के कैरेक्टर का भी ये पोस्टर रिलीज कर दिया गया है, और हाँ रिसेंटली सिल्वी का भी एक प्रोमो रिलीज किया गया था जिसमें ये रिवील हुआ कि इस कैरेक्टर की बैक स्टोरी, इस कैरेक्टर की ओरिजिन आगे के एपिसोड्स में एक्सप्लोर किया जाएगा, और इन्हीं में से एक शॉट में हमें एक यंग सिल्वी भी दिखी है। फिर हाँ, लोकी की सीरीज से एक गेमिंग अपडेट भी है कि लोकी का स्किन फोर्टनाइट में भी दिखने वाला है। तो हाँ, अब आप लोकी बन के भी फोर्टनाइट खेल सकते हो। अब गेमिंग की बात हुई है तो मार्वल के अवेंजर्स गेम पे आ जाते हैं। तो इस गेम में अवेंजर्स एंड गेम से इंस्पायर्ड लुक Captain अमेरिका का हमें दिखने वाला है, जिसका आप पूरा लुक स्क्रीन पे देख ही रहे हो। फिर इसी गेम से ये भी रिपोर्ट्स आए हैं कि इसमें जल्द ही स्पाइडरमैन भी दिखेगा। वैसे स्पाइडरमैन का एक अलग गेम ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, लेकिन फिर भी अवेंजर्स के साथ स्पाइडरमैन को देखना एक अलग ही एक्सपीरियंस होगा। आगे बढ़े तो है सुसाइड स्क्वाड। तो सुसाइड स्क्वाड का एक नया ट्रेलर तो रिलीज कर ही दिया गया है, आपने देखा ही होगा, और इसी के साथ एक नया पोस्टर भी रिलीज किया गया जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हो। फिर बैटमैन की सोलो मूवी को लेकर भी ये अपडेट आया है कि Robert Pattinson and Colin Farrell ये दोनों ही कुछ और रीशूट के लिए स्कॉटलैंड जा रहे हैं, और ये रीशूट पूरी जुलाई एंड तक चलेगा। अब शूटिंग और रीशूट की बात हो ही रही है तो आ जाते हैं फ्लैश की मूवी पे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे अमेजिंग सेट के फोटोज आए हैं। सबसे पहले तो माइकल कीटन इस मूवी के सेट पे दिखे, जो कि इसमें बैटमैन का रोल करने वाले हैं। अगर आपको नहीं पता तो बता दूं कि माइकल कीटन इस मूवी में बैटमैन के रोल में रिटर्न कर रहे हैं, और इस मूवी में बेन एफ्लेक का बैटमैन और माइकल कीटन का बैटमैन दोनों ही दिखने वाला है। फिर यहाँ बैरी एलन आइरिस वेस्ट के साथ दिखा, और अगर आप बैरी एलन के फिंगर्स पे ध्यान दोगे तो यहाँ उसका फेमस फ्लैश रिंग है, जिसके हेल्प से वो अब कॉस्ट्यूम चेंज कर सकता है, जैसा कि कॉमिक्स में होता था। फिर फ्लैश के सेट से ही एक्ट्रेस साशा कैले का ये लुक आया, जिसमें वो सुपर गर्ल के कॉस्ट्यूम में दिख रही हैं। तो हाँ, ये इस कैरेक्टर का फर्स्ट लुक हुआ प्रॉपर कॉस्ट्यूम के साथ। ऑब्वियसली इस कॉस्ट्यूम में सीजीआई, वीएफएक्स ये सब होना बाकी है, लेकिन फिर भी आपके फर्स्ट इंप्रेशंस क्या हैं कमेंट पे जरूर बताना। अब कॉस्ट्यूम्स की बात हो ही रही है तो शज़ैम 2 से शज़ैम फैमिली का ये पूरा लुक रिवील कर दिया गया। डेविड सैंडबर्ग ने बहुत सही किया कि कुछ लीक होता उससे पहले ही उन्होंने ऑफिशियल लुक रिवील कर दिया है, जहां आप शज़ैम फैमिली के सारे मेंबर्स को उनके नए कॉस्ट्यूम्स के साथ देख सकते हो। फिर शज़ैम 2 के सेट से ही एक्ट्रेस हेलेन मिरेन का ये लुक रिवील हुआ। वो इस मूवी में हिस्पेरा नाम की सुपर विलन का रोल प्ले करने वाली हैं और वो one of the main villains होंगी। अब आते हैं वांडा विजन के कॉन्सेप्ट आर्ट पे। तो ये जो कॉन्सेप्ट आर्ट देख रहे हो वो अभी रिसेंटली रिलीज किया गया है ऑफिशियली मार्वल स्टूडियोज की तरफ से, जहां आप सोल्जर्स को एक बैंड पार्टी में ट्रांसफॉर्म होता देख सकते हो। फिर स्टोरी बोर्ड से ये फोटो रिलीज किया गया जहां आप बिली को अपने पावर्स यूज करता देख सकते हो, जिस शॉट में उसने बुलेट को रोका था। अब यार मैं ये सब इसलिए शेयर करता हूं क्योंकि मुझे ये देखकर अमेजिंग लगता है कि आखिर स्टोरी बोर्ड से लेकर कॉन्सेप्ट आर्ट से लेकर फाइनली मूवी तक पहुंचते पहुंचते वो शॉट में कैसा ट्रांसफॉर्मेशन होता है, वो कैसे विजुअलाइज करते हैं। एंड मुझे लगता है कि मेरे साथ साथ आप भी ये सब जानना चाहते होगे, इसलिए यार मैं बता देता हूँ। चलो आगे बढ़ते हैं डॉक्टर स्ट्रेंज 2 पे, जहाँ पे एक छोटी सी कास्टिंग अपडेट आई है, जिसमें ये रिवील हुआ कि इसमें कुछ आर्चरी वाले सीन्स होने वाले हैं और इसके लिए अभी कास्टिंग हो रही है, जिसके लिए अभी रियल आर्चर्स को ढूंढा जा रहा है। तो हाँ, अगर तीर कमान चलाने आता है तो भाई चले जाओ। आगे बढ़ते हैं ब्लैक विडो पे, क्योंकि इसकी प्रमोशन अभी जोरों शोरों पे है, तो इस मूवी से बहुत सारे still images, behind the scene के फुटेजेस ये सब रिलीज किए गए हैं। मैं जल्दी जल्दी पार करके दिखा देता हूँ, आप चाहो तो देख लेना। वैसे लास्ट वीक ही इसके अर्ली रिव्यूज भी आ गए थे और क्रिटिक्स को तो ये मूवी बहुत पसंद आ रही है, तो let's see कैसी होती है। नेक्स्ट है लुई फेरिग्नो, जो कि ओरिजिनल हल्क का रोल प्ले करते थे, मतलब कि 1970s के टीवी शो में। तो उन्होंने एक इंटरव्यू में बात करते हुए ये बोला कि कैसे मार्वल स्टूडियोज अब सीजीआई और वीएफएक्स का बहुत ज्यादा यूज कर रहा है, स्पेशली she Hulk या हल्क जैसे कैरेक्टर्स के लिए। इनडायरेक्टली उनका इशारा यही था कि हल्क के कैरेक्टर के लिए इतना सीजीआई यूज करना सही नहीं, एक रियल आदमी भी वो रोल प्ले कर सकता है जैसे उन्होंने किया था। तो यार मुझे तो नहीं लगता कि अब ये ओवर यूज है, हम लोग को अब देखने का भी आदत हो गया है। लेकिन हाँ, उन्होंने भी जो अपना परफॉर्मेंस दिया था वो भी बहुत सही था। आपके इस पे क्या थॉट्स हैं जरूर बताना। फिर एक छोटी सी अपडेट है स्मॉलविल सीरीज से, जिसमें इसकी एक स्पिन ऑफ एनिमेटेड सीरीज आ रही है और इस बात को खुद एक्टर टॉम विलिंग ने कंफर्म किया। सीरीज की बात हुई है तो बॉयज के सीजन 3 से एक नया अपडेट है कि भाई इसमें सोल्जर बॉय तो दिखने ही वाला है, लेकिन 3 और नए सुपर हीरोज दिखने वाले हैं, gun powder, blue hawk and super sonic. Next है जैक स्नाइडर का जस्टिस लीग। तो जैक स्नाइडर के तीनों मूवी का ब्लू रे रिलीज कर दिया गया है, जिसमें man of steel, Batman versus Superman ultimate edition और जैक स्नाइडर की जस्टिस लीग है। तो हाँ, भले ही वार्नर ब्रदर्स जैक स्नाइडर के जस्टिस लीग को अप्रिशिएट नहीं करें, लेकिन ये लोग पैसे बनाने में बहुत आगे हैं। फिर आगे एक छोटा सा अपडेट है गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी 3 से, तो Guardians of the Galaxy volume 3 का प्री प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुका है, जहां नेबुला के एक्ट्रेस कैरन गिलन ने ये फोटोज अपने इंस्टा स्टोरी में शेयर किया, जहां मेकअप आर्टिस्ट उनके चेहरे का मोल्ड बना रहे हैं जिससे कि उनके लिए नेबुला का प्रोस्थेटिक किया जा सके। Then आगे है एंथनी मैकी और Captain America 4। तो ये तो अभी तक सबको पता चल गया है कि Captain America 4 बनने वाली है, एटलीस्ट सबने ये बात सुनी तो जरूर है, लेकिन एंथनी मैकी ने ये बोला कि ये बात उन्होंने भी सुनी है, लेकिन अभी तक मार्वल स्टूडियोज ने Captain America 4 के लिए एंथनी मैकी से कांटेक्ट नहीं किया है। उन्होंने ये बोला कि मार्वल स्टूडियोज अभी बहुत ज़्यादा बिजी हैं, अभी सब ब्लैक पैंथर 2 और बाकी सारे प्रोजेक्ट्स में लगे हुए हैं, तो वो भी श्योर नहीं है कि उनसे कोई कांटेक्ट करेगा भी तो कब करेगा। फिर एंटमैन 3 के राइटर जेफ लवनेस ने ये टीज किया है कि Ant-Man and the Wasp Quantumania Rick and Morty जैसे थीम पे होगा। और अगर भाई आपने रिक एंड मॉर्टी देखी है तो इसमें कितना टाइम ट्रेवल, कितने अल्टरनेट रियलिटीज, ये सब होता है आप जानते ही होंगे। मतलब कि ये मूवी भी कुछ ज्यादा ही क्रेजी होने वाली है। और ये तो कंफर्म ही है कि इसमें कैंग दिखने वाला है, तो भाई नेक्स्ट लेवल का टाइम ट्रेवल होने वाला है, ये तो कंफर्म है। मैंने कैंग की एक ओरिजिन वीडियो भी बनाई थी जिसमें मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है, आप लोग चाहो तो जरूर देखना। एंड जाते जाते एक छोटा सा अपडेट जस्टिस लीग डार्क को लेकर। तो जस्टिस लीग डार्क के कॉमिक से रिलेटेड मैडम जानाडू के कैरेक्टर को एक अपनी सीरीज मिलने वाली है एच बी ओ मैक्स पे, और हाँ ये बस एच बी ओ मैक्स पे रिलीज होगी एक्सक्लूसिवली। तो यार ये थे इस वीक के अपडेट्स, होप सो कि आप पूरी तरह से अपडेटेड हो गए होंगे। भाई जिन्होंने ऐप डाउनलोड करके रखा होगा वो तो पहले से ही अपडेटेड होंगे, लेकिन यार वीडियो का अलग ही मजा होता है, इसलिए वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। कैंग की ओरिजिन देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और शैंगची के न्यू ट्रेलर का ब्रेकडाउन देखने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.